Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत, Socio- Cultural theory. ठीक है, याद रखिएगा वाइगोत्स्की का जो सिद्धांत दिया था उन्होंने बालक के विकास का, वह दिया था सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है। जिस तरीके से जीन प्याजे जो हैं उन्होंने दी थी थ्योरी, उसी तरीके से वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि कोई भी आपका टीचिंग का एग्जाम हो, आपका REET, C TET, K V S, D triple S B, other TET, कोई भी टेट हो, वहां पर आपकी जीन प्याजे और वाइगोत्स्की, यहाँ से प्रश्न जो है वो आते ही हैं। तो आपको बहुत अच्छे से ध्यान से इनको पढ़ना है और समझने की कोशिश करना है, क्योंकि आज आपका जो ये यूनिट है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग फर्स्ट यूनिट आपकी कंप्लीट हो जाएगी और किसी भी दिन आपका टेस्ट ले लूंगी एक दो दिन बाद। इसी तरीके से कल आपका जो हिस्ट्री का क्लास सिक्स का टेस्ट होगा, ये मैं आपको आज इन्फॉर्म कर रही हूँ, तो आप अपनी तैयारी करते रहिए। चलिए, तो वाइगोत्स्की और जीन प्याजे, यहाँ पर दोनों में थोड़ा सा बात को समझने की कोशिश करिए कि जीन प्याजे जिस तरीके से कहते हैं कि बालक जो है वह स्वयं से सीखता है, ठीक है, वही वाइगोत्स्की कहते हैं कि वह सामाजिक अंतःक्रिया से सीखता है, यानी जब वो समाज में आता है, इंटरेक्शन करता है, उसके बाद वह कुछ भी सीखता है। ठीक है, इन दोनों में अंतर केवल यह है। चलिए स्टार्ट करते हैं वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत। वाइगोत्स्की एक रूसी वैज्ञानिक थे। इन्होंने सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट यानी सामाजिक रचनावाद को बहुत महत्व दिया। इन्होंने कहा कि कि बच्चा जो है वो समाज में रहकर किसी भी वस्तु का रचना करता है, किसी भी वस्तु को कंस्ट्रक्ट करता है, जबकि जीन प्याजे का कहना था कि वह स्वयं से उसका रचना करता है। मुख्य बिंदु देखिए जिन पर इन्होंने ज्यादा फोकस किया है, सामाजिक अंतःक्रिया को, ये सोशल इंटरेक्शन की बात करते हैं। देखिए ये जो पॉइंट है मुख्य बिंदु, इन वर्ड को देखते ही आप अपने ऑप्शन के सही आंसर पर पहुंच सकते हैं। तो आप इन चीजों को भी ध्यान रखिएगा कि जीन प्याजे ने किन वर्ड पर फोकस किया था, कीवर्ड को पकड़ने की कोशिश करिएगा। मुख्य बिंदु है सामाजिक अंतःक्रिया, सोशल इंटरेक्शन। नेक्स्ट है सहयोगात्मक द्वारा सीखना, यानी बच्चा जो है वो वातावरण में आ रहा है, सोशल इंटरेक्शन कर रहा है, सामाजिक अंतःक्रिया कर रहा है, तो सहयोग मिल रहा है उसे और उसी के द्वारा वह सीख रहा है।
प्राइवेट स्पीच यानी खुद से बात करना। जिस तरीके से जीन पियाजे ने कहा था कि बच्चा अहम केंद्रित होता है, ईगोसेंट्रिक होता है, ठीक है, जो कि किसी काम का नहीं होता है, उसी को वाइगोत्स्की कहते हैं कि नहीं, यह ईगोसेंट्रिक नहीं है, यह तो प्राइवेट स्पीच है। जब वो खुद से बात कर रहा है, वो खुद को दिशा दे रहा है आगे पहुंचने के लिए, तो उन्होंने इसे प्राइवेट स्पीच कहा है। तो ध्यान रखिएगा, ईगोसेंट्रिक जीन पियाजे कहते हैं और उसी बात को वाइगोत्स्की प्राइवेट स्पीच कहते हैं। रेसिप्रोकल टीचिंग, एक ये वर्ड आता है वाइगोत्स्की के इसमें कि open dialogue between teacher and student. जब टीचर और स्टूडेंट जो हैं वो आपस में जब बातें कर रहे होते हैं उसी को कहते हैं रेसिप्रोकल टीचिंग। अब ये वर्ड जो है वो जैसे ही आप एग्जाम में देखेंगे आप फटाफट से लगाइएगा कि वाइगोत्स्की की थ्योरी है। नेक्स्ट है लैंग्वेज से थॉट या लर्निंग से डेवलपमेंट। अब इसका अर्थ यह है कि जीन पियाजे कहते हैं कि पहले विचार आते हैं उसके बाद भाषा का डेवलपमेंट होता है, लेकिन वाइगोत्स्की बिल्कुल उल्टा कहते हैं। वो कहते हैं पहले तो भाषा आती है उसके बाद थॉट आती है, जब वह समाज में बातचीत करता है उसके बाद ही बच्चे में विचार आते हैं। तो देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाएगा, तो आपको केवल ये याद रखनी है कि जीन पियाजे किसकी बात कर रहे हैं। जीन पियाजे कहते हैं पहले विचार आते हैं उसके बाद भाषा, ठीक है, और इसी का उल्टा आप क्या कर देंगे वाइगोत्स्की की थ्योरी में, यानी लर्निंग से डेवलपमेंट होता है। वाइगोत्स्की की जो बुक है उसका नाम है लैंग्वेज थॉट। वाइगोत्स्की की बुक का नाम याद रखिएगा, लैंग्वेज थॉट। यहाँ पर इन्होंने कुछ वर्ड दिए हैं जेड पी डी। अब जेड पी डी का क्या अर्थ होता है? समीपस्थ विकास का सिद्धांत। इसकी फुल फॉर्म है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। बच्चों द्वारा स्वतंत्र रूप से किए जाने वाले कार्य और सहायता प्राप्त कार्य के बीच अंतर। मान लीजिए कोई बच्चा है और वह खुद से कार्य कर रहा है, ठीक है, खुद से वह कैसा भी कार्य कर रहा हो, लेकिन यदि उसको कोई हेल्प दे देता है और उसके बीच में जो दायरा बनता है वही है जेड पी डी, यानी खुद से किए गए कार्य और किसी ने हेल्प की उसके बीच में जो अंतर है वही है जेड पी डी, ठीक है। नेक्स्ट है स्कैफोल्डिंग, जिसे वाइगोत्स्की ने मचान कहा है। बच्चे ने खुद से कार्य किया लेकिन उसके बाद जो उसे हेल्प मिली वही है स्कैफोल्डिंग। देखिए यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम है, ये देखिए ये क्या है, जेड पी डी। ये जेड पी डी वह है जब बच्चा जो है वो खुद से कार्य कर रहा था इससे पहले, सेल्फ स्टडी, ठीक है, और उसके बाद जब उसे थोड़ी सी हेल्प मिली यानी स्कैफोल्डिंग, तो उसके बीच में जो दायरा है वह है जेड पी डी, समीपस्थ विकास का सिद्धांत। ठीक है, तो इस चीज को याद रखना है, यह है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। अब यहाँ प्रश्न जो है यहीं पर बच्चा जो है वो कंफ्यूज हो जाता है स्कैफोल्डिंग और जेड पी डी में। बिल्कुल जेड पी डी स्कैफोल्डिंग अलग है। स्कैफोल्डिंग का मतलब होता है हेल्प, जब बच्चे को हेल्प मिली, लेकिन जब वो खुद से काम कर रहा था और हेल्प मिली, उसके बीच में जो दायरा बना वो था जेड पी डी। इस चीज को आप याद रखना। प्रश्न ये आएंगे कि जेड पी डी किसे कहते हैं। जेड पी डी कहते हैं उस दायरे को जब बच्चे को हेल्प मिली और वो खुद से काम कर रहा था उसके बीच में। स्कैफोल्डिंग क्या था? हेल्प थी, ठीक है, जो सपोर्ट मिला उसे वह। और ये पूछा जाएगा कि वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है उसमें सबसे ज्यादा अहम बात वो क्या करते हैं, वो बात करते हैं समाज की, सोशल इंटरेक्शन की, ठीक है। और बच्चा जो है खुद से बात करता है उसको वाइगोत्स्की क्या कहते हैं, उसे प्राइवेट स्पीच कहते हैं, ठीक है। वहां आप ईगोसेंट्रिक नहीं करेंगे, वो जीन पियाजे कहते हैं। और पूछा जा सकता है कि वाइगोत्स्की जो है वो कहाँ के वैज्ञानिक थे, रूसी वैज्ञानिक थे। अब देखिए ये वर्ड जो है सामाजिक रचनावाद, तो यहाँ जीन पियाजे जो हैं वो भी रचनावाद की बात करते हैं, वो केवल रचनावाद की बात करते हैं। सामाजिक रचनावाद की बात कौन करते हैं, वाइगोत्स्की, ठीक है। तो मैंने आपको प्रश्न भी बता दिया कि यहाँ से जो है वो किस टाइप के प्रश्न जो है वो उठते हैं। तो आप इस चीज को अच्छे से याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट यूनिट के साथ, यूनिट सेकंड। Thank you.